चलो फिर हम लोगों ने रूल 41 देखा था। वो रूल 41 में बोला था कि अगर कोई अमलगमेशन, मर्जर, डीमर्जर, ये सब केसेस है और इन केसेस में अगर आईटीसी जो है वो एक डीमर्ज्ड एंटिटी रिजल्टिंग एंटिटी को ट्रांसफर करना चाहती है ना, आईटीसी ट्रांसफर करना पड़ेगा। जैसे आ, मान के चलो एक एग्जांपल अगर मैं दूं तो रिलायंस, रिलायंस डीमर्ज हो गई रिलायंस टेलीकॉम में और रिलायंस इंडस्ट्रीज, ऐसे दो कंपनी में। रिलायंस एक रिलायंस पेरेंट कंपनी है और टेलीकॉम और इंडस्ट्रीज ये दो में वो क्या हो गई, डिवाइड हो गई, मतलब डीमर्ज्ड हो गई, राइट। तो ये जो ओरिजिनल पेरेंट कंपनी है, मैं रूल 41 वापस बता रहा हूं, ये जो ओरिजिनल पेरेंट कंपनी है आपकी रिलायंस, ये रिलायंस के पास जो आईटीसी है वो आईटीसी ये डिस्ट्रीब्यूट करेगा रिलायंस टेलीकॉम को और रिलायंस इंडस्ट्रीज को, राइट। तो ये कौन से रेशो में करते हैं, हमने देखा था कि जिस रेशो में एसेट डिवाइड होते, एसेट्स अपॉर्शन्ड होते, वो रेशो में हम लोग ये आईटीसी को डिवाइड करते, GST आईटीसी 02 नंबर का फॉर्म भरना पड़ता है, राइट। और फिर वो चार्टर्ड अकाउंटेंट या कॉस्ट अकाउंटेंट का certificate and all and all, right, वो सब चीजें रूल 41 में थी। नाउ अब ये जो अपॉर्शन कर रहे थे, क्रेडिट का जो अपॉर्शनमेंट कर रहे थे, इसके रिगार्डिंग कुछ प्रॉब्लम्स हो रहे थे, टैक्स पेयर को कुछ डिफिकल्टीज जा रही थी। तो ये डिफिकल्टीज को दूर करने के लिए कुछ क्लैरिफिकेशन इन्होंने लाए, तो ये क्लैरिफिकेशन हम लोगों को देखना है, ओके। तो देखो clarification, clarification in respect of apportionment of ITC. देखो मैंने बोला था अपॉर्शन जो करते उसका, उसके बारे में जो डिफिकल्टी आ रही थी उसका क्लैरिफिकेशन दिया। In case of business reorganisation under section 18(3 read with rule 41(1) of CGST rule. तो उसका अपॉर्शनमेंट 18(3 में तो दिया था कि अपॉर्शन करना है, बट कैसे करना वो 41(1 में दिया था। तो ये 41(1 के साथ रीड करके जो हमने अपॉर्शनमेंट देखा, अब उसमें जो क्लैरिफिकेशन आए वो देखते हैं। देखो बहुत सिंपल है, तीन चार इश्यूज है, एग्जाम्पल लेके मैंने दिए, आपको फटाफट समझ में आएंगे, ध्यान दो। Representation have been received from various tax payer, बहुत सारे टैक्स पेयर से रिप्रेजेंटेशन मिला। Clarification in respect of apportionment of transfer of ITC in case of merger, demerger, amalgamation, change in constitution और ओनरशिप ऑफ द बिजनेस. इन सब केसेस में certain doubts have been raised regarding the interpretation of 18(3 and 41(1), और ये सब यहाँ पे डाउट्स क्लियर किए ये क्लैरिफिकेशन के थ्रू। तो एक कॉलम में आपको इश्यूज और क्लैरिफिकेशन दिया और दूसरे इसमें आपको जो उन्होंने इश्यूज और क्वेश्चन दिया और दूसरे इसमें आपको क्लैरिफाई क्या किया उन्होंने वो बताया। तो एक एक करके हम लोग देखते हैं, राइट, समझ में आएगा पक्का, ध्यान दो, बहुत सिंपल है। ओके, लेट्स स्टार्ट. देखो पहला, In case of demerger, proviso to rule 41(1 of CGST rule provides that the input tax credit shall be apportioned in the ratio of value of assets. Right? ये मैंने पहले बताया आपको कि रूल 41(1 में हमने देखा ये जो आईटीसी अपॉर्शन होता है, है ना, एग्जांपल अपन ने लिया जैसे रिलायंस का, तो रिलायंस इंडस्ट्रीज और टेलीकॉम ये दो में डिवाइड हुआ। तो अब हम रिलायंस के पास जो भी आईटीसी है वो आईटीसी हम लोग इनमें डिस्ट्रीब्यूट करेंगे। तो कौन से रेशियो में करेंगे? जितनी एसेट रिलायंस इंडस्ट्रीज को दी और जितनी एसेट रिलायंस टेलीकॉम को दी, तो ये एसेट के रेशियो में वो आईटीसी अपॉर्शन हो जाता है। ओके, एग्जांपल लेके देखेंगे अपन बाद में। तो आज क्वेश्चन क्या है देखो, of the new unit as specified in demerger scheme, right? However, it is not clear as to whether the value of assets of new unit is to be considered at state level or all India level. बड़ा मजेदार क्वेश्चन था ये। तो क्या था पहले आ, समझ लेते हैं हम लोग इसको, ओके, और फिर इसका एक इलस्ट्रेशन भी देखेंगे, ओके। देखो अब प्रॉब्लम क्या हुआ था, लेट्स से एक एग्जांपल, दूसरा एग्जांपल लेते, एक कोई कंपनी है, लेट्स से एक कोई कंपनी है XYZ, okay, XYZ limited. अच्छा चलो वहां पे दिया वही एग्जांपल लेते तो जल्दी समझ में आएगा आपको, ओके। देखो, a company XYZ is registered in two state, दो स्टेट में ये कंपनी रजिस्टर्ड थी, कौन सी? एमपी और यूपी। ध्यान से सुनना एग्जांपल है, एमपी और यूपी ये दो स्टेट में ये कंपनी रजिस्टर्ड थी। अब ये XYZ जो कंपनी थी इसकी total value of asset, total value of asset दोनों स्टेट मिला के एमपी में और यूपी में, और ये हेड ऑफिस था XYZ का, ये टोटल वैल्यू ऑफ असेट थी 100 करोड़ रुपीस, 100 करोड़ रुपीस उसकी total value. Then while in the state of MP and UP are 60 crore and 40 crore, तो यूपी में उसकी वैल्यू जो थी एसेट की वो 40 थी और एमपी में 60, मतलब एक XYZ कंपनी उसकी टोटल वैल्यू ऑफ असेट 100, एमपी में जिसमें से 60 करोड़ रुपए के एसेट्स थे और यूपी में थे 40 करोड़ रुपए के एसेट्स, ओके। अब आगे देखो क्या हुआ, it demerges its part और part of its business to the company ABC. अब ये XYZ क्या हुआ, ABC में डीमर्ज हो गया, मतलब रिजल्टिंग कंपनी बनी ABC, ओके। अब देखो क्वेश्चन क्या आया, ध्यान से सुनना। क्वेश्चन ये आया कि एमपी में और यूपी में ऐसे दो ब्रांचेस है इसकी, जहां एमपी में 60 करोड़ और यूपी में 40 करोड़ रुपए की एसेट है। तो ये जो एबीसी रिजल्टिंग कंपनी बनी, ये एबीसी जो है ये एमपी में भी बन गई और यूपी में भी बन गई, है ना। रिजल्टिंग कंपनी तो दोनों स्टेट में बनेगी। GST में जो हम रजिस्ट्रेशन लेते, देखो ध्यान दो, GST में जो रजिस्ट्रेशन लेते हैं वो स्टेट में, हर स्टेट में अलग अलग रजिस्ट्रेशन लेना पड़ता है। मतलब हमने एमपी में भी रजिस्ट्रेशन लिया होगा XYZ का पहले और यूपी में भी लिया होगा, दोनों स्टेट में रजिस्ट्रेशन लिए होंगे।
अब एबीसी जो है ये एबीसी एमपी में भी रिजल्टिंग कंपनी बन गई और यूपी में भी बन गई। तो अब दे ये जो एक्सवाईजेड के पहले दो कंपनी थी एमपी और यूपी में, ये तो सेपरेट लीगल एंटिटी हो गई, डिस्टिंक्ट एंटिटी होगी ना, दोनों दोनों डिस्टिंक्ट हो गई क्योंकि इनके रजिस्ट्रेशंस अलग अलग है, है ना, इनके रजिस्ट्रेशन दोनों के अलग अलग है। अब सवाल ये था कि जब ये जब ये एबीसी बनी, ये एबीसी बनी तो एक्सवाईजेड के एमपी यूनिट ने कुछ एसेट्स उसको ट्रांसफर की, बराबर, और एक्सवाईजेड के यूपी वाले यूनिट ने एबीसी को कुछ एसेट ट्रांसफर की। तो अब ये जो रेशियो लेंगे वो 100 करोड़ के साथ लेंगे या फिर ये रिस्पेक्टिव स्टेट्स के एसेट्स के साथ लेंगे, वो क्वेश्चन था। तो देखो आगे लिखा है, देखो it demerges into business to the company ABC. Now as a part of demerger the assets of XYZ amounting to rupees 30 crores are transferred to ABC in the state of MP. तो एमपी में देखो टोटल 100 करोड़ के एसेट थे, जिसमें से एमपी और ये यूपी है ना, एमपी में थे 60 के और यूपी में थे 40 के। तो एमपी ने क्या किया, 60 में से 30 के एसेट दे दिए एबीसी को, और यूपी में कितने के एसेट दिए देखो, while assets of 10 crores are only transferred to ABC in the state of UP. 10 crores के एसेट दिए एबीसी को यूपी में। आया समझ में आपको? तो एबीसी जो डिमर्ज हुई वो डिमर्ज्ड कंपनी को एमपी में, एमपी ने 60 में से 30 के एसेट दिए और यूपी में 40 में से 10 करोड़ के एसेट दिए एबीसी को, जो रिजल्टिंग कंपनी है उसको, राइट। तो अब सवाल ये, ये उठा था, देखो the total assets amounting to rupees 40 crores at all India level are transferred to ABC. अब टोटल वैल्यू ऑफ असेट अगर एबीसी के पास अब देखेंगे तो ये हो गई अब 30 और ये 10 40। एबीसी के पास कितना हो गया 40, वो ब्रैकेट में लिखा हुआ। अब क्वेश्चन क्या था, देखो क्वेश्चन ये था कि अब जो भी आईटीसी होगा, आईटीसी का फिगर नहीं दिया यहां पे, जो भी आईटीसी होगा वो कौन से लेवल पे, कौन से रेशो में डिवाइड होगा। मतलब ये अब आईटीसी जो होगा ये total assets 40 crore divided by 100 ऐसे डिवाइड होगा या फिर स्टेट वाइज डिवाइड होगा, ये क्वेश्चन था। तो उन्होंने इसका क्लैरिफिकेशन दिया और उन्होंने बोला कि ये जो आईटीसी है ये आपका टोटलिटी में डिवाइड नहीं होगा, टोटलिटी में डिवाइड नहीं होगा, ये स्टेट वाइज डिवाइड होगा क्योंकि ये दोनों अलग अलग एंटिटी है, डिस्टिंक्ट एंटिटी है। तो एमपी की जो एसेट्स है, एमपी 60 करोड़ की एसेट और 30 करोड़ की ट्रांसफर हुई, तो जो भी एग्जांपल लेते हैं अपन आईटीसी है, ये ये एमपी में आईटीसी जो है, let's take an example, MP में आईटीसी है 10 लाख रुपए का और यूपी में है 8 लाख रुपए का आईटीसी, राइट, ये एग्जांपल लेते।
आईटीसी। तो ये कौन से रेशियो में ट्रांसफर होगा देखो, तो हम ट्रांसफर करेंगे गाइस, टोटल 30 की एसेट ट्रांसफर हुई, या ऐसा लिखते हैं उसको समझने के लिए आपको, ये 10 लाख का आईटीसी टोटल 60 करोड़ के 60 करोड़ के एसेट के लिए है, तो 30 से कितना ट्रांसफर होगा, ऐसे अपन उसको डिवाइड करें। अरे समझ में आया आपको? मतलब ये कौन से रेशियो में डिवाइड होगा गाइस, 30:60 में ये आईटीसी डिवाइड होगा, स्टेट वाइज ये आईटीसी डिवाइड होगा 30:60 में। In the same manner UP में जो डिवाइड होगा वो 10 डिवाइडेड बाय 40, 10 डिवाइडेड बाय 40 ऐसा डिवाइड होगा। तो देखो वहां पे लिखा है द अनयूटिलाइज्ड आईटीसी, जो भी होगा अनयूटिलाइज्ड आईटीसी जो ट्रांसफर करने वाले हम GST आईटीसी 02 से of XYZ in the state of MP shall be transferred to ABC in the ratio of value of asset, that is 30 divided by 60. Similarly, unutilized ITC जो कि 8 लाख का है in the state of UP will be transferred in the value of assets of UP, that is 10 divided by 40. तो कहने का इतना सिंपल मतलब है कि ये इंडिया लेवल पे, मतलब वैसे तो 100 करोड़ की एसेट है और टोटल एसेट्स एबीसी को कितनी ट्रांसफर हुई 40 की, बट टोटलिटी में हम लोग उसको टोटलिटी में हम लोग उसको डिवाइड नहीं करेंगे, हम स्टेट वाइज करेंगे, क्योंकि ये अलग-अलग स्टेट के अलग-अलग जीएसटीएन नंबर है। अरे समझ में आया? तो वही वहां पे लिखा हुआ है, ये पूरी चीज जो मैंने बताई वहां पे लिखी हुई है विथ एग्जाम। अरे आया ध्यान में? यस करेक्ट सर। मतलब अब ये जो ट्रांसफर होगा ये टोटलिटी में न्यू यूनिट में नहीं होगा, ये कौन से बेसिस पे होगा, स्टेट लेवल पे होगा, स्टेट लेवल पे होगा। ओके, तो ये पहला क्लैरिफिकेशन आया। Then second, is the transfer required to file the form GST ITC 02 in all the state where it is registered? हाँ, ये भी क्वेश्चन था। जैसे देखो, अब मान के चलो XYZ जो हमने ऊपर एग्जांपल लिया, ये तीन स्टेट में है, तीन स्टेट में रजिस्टर्ड है, और जो डीमर्जर हुआ इसका वो दो ही स्टेट में हुआ, जैसे एमपी, यूपी और राजस्थान, ऐसे तीन स्टेट्स में रजिस्टर्ड थी। अब जो डीमर्जर हुआ वो एमपी और यूपी में हुआ, तो मुझे बताओ क्या राजस्थान में भी GST आईटीसी 02 भर, GST आईटीसी 02 किसके लिए? जो अनयूटिलाइज्ड आईटीसी इनपुट टैक्स क्रेडिट है उसको पास ऑन करने के लिए रिजल्टिंग यूनिट को। तो भाई राजस्थान में ये डीमर्जर हुआ ही नहीं, तो राजस्थान में भला फॉर्म क्यों भरेंगे? तो राजस्थान में फॉर्म भरने की कोई जरूरत नहीं है। जो स्टेट में ट्रांसफरर ट्रांसफर है केवल वही स्टेट में GST आईटीसी 02 जाएगा, बस वही लिखा है। देखो, no, the transferor is required to file GST ITC 02 only in those state where both transferee and transfer transferor and transferee are registered. तो जिस स्टेट में ये लोग रजिस्टर्ड है वहीं पे भरना जरूरी है, बाकी इधर भरने की जरूरत नहीं। Then next, अभी इतनी सारी लंबी चौड़ी बात लिखी है, ये मैं बता देता हूं क्या है, है ना। ये इतनी बड़ी लंबी चौड़ी बात लिखी है क्या है। ये बोल रहे हैं कि आपने तो अभी सिर्फ डीमर्जर के बारे में बताया, क्या ये बाकी चीजों के लिए भी एप्लीकेबल है? मतलब ये demerger, merger, amalgamation, change in ownership, constitution, ये जो आपने बताया क्या ये सभी के लिए एप्लीकेबल है? The answer is yes. मतलब आईटीसी ये जो ट्रांसफर करने का तरीका है, GST आईटीसी 02 से हम जो ट्रांसफर करते state wise asset wise ratio ITC जो ट्रांसफर करते, इनपुट टैक्स क्रेडिट जो हम ट्रांसफर करें, लॉजिक समझ में आया ना आपको? बेसिक क्या है कि ये जो इनपुट टैक्स क्रेडिट है इसको अब नई एंटिटी बनी तो उसको ट्रांसफर करना पड़ेगा एज पर रूल 41 हमने देखा था। तो ये जो ट्रांसफर कर रहे हैं, क्या ये सबके केस में कैलकुलेशन सेम आएगा, मर्जर, डीमर्जर, बिजनेस रीऑर्गेनाइजेशन? तो उन्होंने बोला यस, ये सभी के केस में सेम है। देखो, the formula for apportionment of ITC as prescribed under sub rule 1 of rule, uh, of the rule C G, CGST rules shall be applicable to all the business reorganization. Reorganization मतलब मर्जर, डीमर्जर, बिजनेस रीऑर्गेनाइजेशन में आ, या आपका अमलगमेशन है या चेंज इन कॉन्स्टिट्यूशन, ओनरशिप है, ये सब में सेम रहेगा। Results in partial transfer of the business assets along with liability. तो आप ये जब करेंगे तो सबके लिए सेम रहेगा, कोई अलग अलग सब अलग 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 स्कीम्स के लिए अलग अलग आईटीसी ट्रांसफर या फॉर्म ऐसा कुछ नहीं, वो सबके लिए GST आईटीसी 02 फॉर्म है और मैनर ऑफ ट्रांसफर भी सेम है in the ratio of assets, अलग अलग नहीं है। ओके, सिंपल। देन देन देखो, ये बड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट आया, अब देखो, हाँ, ध्यान से सुनना इसको। चलो देखो, फिर एक एग्जांपल भी करेंगे इसके ऊपर। Whether the ratio of value of assets, ध्यान से सुनना, whether the ratio of value of asset as prescribed under the provision of rule 41(1) of CGST rule shall be applied in respect of each head of input tax credit, that is CGST, IGST, SGST or a sales. क्या मतलब हुआ इसका? इनका कहना है कि भाई ये जो आप रेशो निकालेंगे एसेट्स का, जो ट्रांसफर का हम लोग रेशो निकाल रहे हैं, वो रेशो तो हमें मिल गया, जैसे हमने देखा थर्टी इज टू सिक्सटी, ये रेशो हमको मिल गया। अब ये क्या हर टैक्स वाइज सेपरेटली लगाना है? मतलब जैसा एक्सवाईजेड कंपनी थी, एक्सवाईजेड कंपनी अब एबीसी कंपनी में डीमर्ज हो रही है, राइट। अब हमने रेशो निकाल लिया, लेट से 60% का क्रेडिट ट्रांसफर करना है, 60% एसेट ट्रांसफर हो गई, एग्जांपल ले रहे सब, 60% एसेट एक्सवाईजेड की चले गई एबीसी को, ओके, 60% एसेट्स एक्सवाईजेड की एबीसी को। तो जो अनयूटिलाइज्ड आईटीसी है, अनयूटिलाइज्ड आईटीसी लेट से आपका सीजीएसटी का, एसजीएसटी का और आईजीएसटी का, ऐसे तीन आईटीसी आपके इनपुट टैक्स क्रेडिट पड़े हुए। लेट से ये है 1 लाख रुपए का, ये है एटी थाउजेंड रुपीज का और ये है टेन थाउजेंड रुपीज का। ऐसे तीन अलग अलग टोटल एक्स वाई जेड में अनयूटिलाइज्ड आईटीसी थे, है ना, अनयूटिलाइज्ड आईटीसी। अब हमने देखा कि उसका जो टोटल वैल्यू ऑफ एसेट्स है वो ट्रांसफर कितने परसेंट हुआ, सिक्सटी परसेंट। तो सिक्सटी परसेंट ये जो क्रेडिट है, ये क्रेडिट भी हम लोगों को ट्रांसफर करना पड़ेगा। सिक्सटी परसेंट अनयूटिलाइज्ड किसको देना पड़ेगा, एक्स वाई जेड देगा एबीसी को, बराबर, यस सर। तो अब उन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा, तो देखो टोटल कितना हुआ वन लाख नाइन्टी थाउजेंड। तो इन्होंने क्वेश्चन क्या पूछा क्लैरिफिकेशन के लिए कि ये जो सिक्सटी परसेंट है, अब ये ये टैक्स वाइज होगा क्या, मतलब सीजीएसटी का सिक्सटी परसेंट, एसजीएसटी का सिक्सटी परसेंट और आईजीएसटी का सिक्सटी परसेंट ऐसे ट्रांसफर होगा, या फिर ये टोटल को वन लाख नाइन्टी थाउजेंड को सिक्सटी परसेंट लगाएंगे। हाँ, ये क्लैरिफिकेशन तो आपके दिमाग में आ गया और आप जो सोच रहे वो गलत है। सर आपको कैसे मालूम हम क्या सोच रहे हैं? मुझे मालूम है आप क्या सोच रहे हैं और आप जो सोच रहे हो गलत है। ओके सर बताओ हम क्या सोच रहे हैं। आप सोच रहे हो कि ये इंडिविजुअल जो टैक्स है सीजीएसटी का 60% ट्रांसफर होगा, एसजीएसटी का 60% और आईजीएसटी का 60%, ऐसा होगा, ऐसे आप सोच रहे हो, लेकिन आप गलत हो। ओके, तो ये कैसे ट्रांसफर होगा? तो देखो उन्होंने क्या बोला, सिंप्लिसिटी के लिए मैं इसको दो बीस हजार ले लेता हूं। ओके, तो ये टोटल दो लाख हो गई। उन्होंने बोला ये टोटल दो लाख का आप पहले सिक्सटी परसेंट कर लो, टोटल एक लाख बीस हजार रुपए आता है, टोटल दो लाख का सिक्सटी परसेंट। और ये टोटल में अब आपकी मर्जी, ध्यान से सुनना मैं क्या बोल रहा हूं, ये जो टोटल आया सिक्सटी परसेंट ऑफ दो लाख है ना, सिक्सटी परसेंट ऑफ दो लाख एक लाख बीस हजार, सिक्सटी परसेंट ऑफ टू लाख एक लाख बीस हजार। अब ये आपकी मर्जी है, असेसी की मर्जी है कि उसको ये कैसे ट्रांसफर करना है। मतलब क्या, ये एक लाख बीस हजार में से वो चाहे तो क्या कर सकता है, सीजीएसटी का एक लाख ट्रांसफर कर देगा और बीस हजार आईजीएसटी का ट्रांसफर कर देगा, एसजीएसटी का कुछ भी नहीं करेगा, ये उसकी मर्जी। ये एक लाख बीस हजार में वो एक लाख जो सीजीएसटी है उसमें से पचास हजार रुपए ट्रांसफर कर देगा, एट्टी थाउजेंड रुपीज पूरा एसजीएसटी का कर देगा, एट्टी थाउजेंड नहीं होगा सेवेंटी थाउजेंड कर देगा, मतलब सत्तर हजार एसजीएसटी का और बचा हुआ सत्तर और पचास हजार सीजीएसटी का, ऐसे ट्रांसफर कर देगा एक लाख बीस हजार। वो चाहे तो क्या कर सकता है, एसजीएसटी का पूरा एट्टी थाउजेंड, आईजीएसटी का बीस हजार और सीजीएसटी का बीस हजार, ऐसे भी कर सकता है। तो ये जो टोटलिटी में एक लाख बीस हजार आया, अब बाकी उसकी मर्जी कि वो कैसे इसको ट्रांसफर करे, ये बाकी उसकी मर्जी, राइट। तो ये दोनों पॉइंट मिला के, ये ये पॉइंट और ये पॉइंट मिला के एक एग्जांपल दिया है अगले पॉइंट। तो देखो वो वहां पे लिखा है, पूरा पॉइंट इसी में कवर हो गया। आप देखो ऊपर लिखा है स्टेट, दो स्टेट में दिल्ली और हरियाणा, ये दो स्टेट में ब्रांच है उसकी। एसेट्स रेशियो ट्रांसफर कितना परसेंट है ट्रांसफर एसेट का, 70%, 40%, 70% in Delhi, 40% in Haryana. Tax set दिया आपको सीजीएसटी और प्री अपॉर्शनमेंट का बैलेंस देखो, प्री मतलब क्या, अनयूटिलाइज्ड आईटीसी, प्री अपॉर्शनमेंट का बैलेंस है सीजीएसटी का 10, एसजीएसटी का 10, आईजीएसटी का 30 दिल्ली में, और इधर 25, 25, 20। ओके, अब आईटीसी 02, आईटीसी 02 भरना है। देखो अब ये टोटल आईटीसी कितना आ गया आपका, टोटल प्री अपॉर्शनमेंट आईटीसी 50 लाख। अब ये जब डीमर्जर हुआ तो 50 लाख में से सत, बेटा पहले इधर सुन लो आप, वहां मत देखो गड़बड़ हो जाएगी। 50 लाख में से 70 लाख, 70% ट्रांसफर करना है, मतलब 35 लाख को ट्रांसफर करना है। तो देखो पहले टोटल में 35 लिख दिया मैंने, 35 तो ट्रांसफर करना, राइट। दिल्ली की बात कर रहे हैं अपन सिर्फ अभी। अब ये आप आपके हिसाब से देखो 35 लाख जो ट्रांसफर करना है वो कैसे करना है। तो यहां मैंने क्या दिया, 35 में, 35 में जो ट्रांसफर करना है वो 10 लाख सीजीएसटी का था आपका, तो ये 10 में से पूरा 10 ट्रांसफर कर दिया। फिर एसजीएसटी का 10 लाख, पूरा 10 लाख ट्रांसफर कर दिया, मतलब 35 में से 20 सीजीएसटी एसजीएसटी आ गया। अब आईजीएसटी 30 है तो उसमें से सिर्फ 15 किया, तो बैलेंस ये है पोस्ट अपॉर्शनमेंट, मतलब बैलेंस कितना बचा देखो आईजीएसटी में 15 लाख। अरे आया समझ में? तो मैंने ट्रांसफर कैसे किया, 10 लाख 10 लाख 15 लाख। आप चाहो तो क्या कर सकते हो, पूरा सीजी आईजीएसटी का 30 लाख ले लो, 35 में से 30 आईजीएसटी का ले लो और 5 सीजीएसटी का ले लो। या फिर आप क्या कर सकते हो, 10 लाख एसजीएसटी का, 20 लाख आईजीएसटी का और 5 लाख सीजीएसटी। अरे आप कैसे भी करो, आंसर कैन बी डिफरेंट, कैसे भी आ सकता है। ओके, वैसे ही आप अब दिल्ली का, हरियाणा का खुद करके देखो, हरियाणा का खुद करके देखो, लेक्चर को पॉज करो, आपके हाथ में है यार। आशीष आपको मुझे चुप करवाना है, आशीष चुप हो जा, पॉज बटन दबा दो। आशीष बोलने लग तोते जैसा, ऑन कर दो, मैं ऑन हो जाता हूं। तो हो तो सब आपके हाथ में, देखो मेरे हाथ में क्या है, हाँ सब आपके हाथ में, कंट्रोल पूरा आपके हाथ में, इसलिए मैं बोलता हूं मैं कुछ नहीं हूं, सब कुछ आप है, है ना। चलो देखो, अब देखो हरियाणा में आप लेक्चर पॉज करके सोच रहे होंगे मैंने जो बोला, तो टोटल वैल्यू ऑफ असेट है 70 लैक्स की, सॉरी टोटल क्रेडिट है 70 लैक्स का आपका, 70 लैक्स का। ट्रांसफर कितना करना है, 40%, मतलब 28 लैक्स का क्रेडिट ट्रांसफर करना है। तो मैंने 28 लैक्स लिख दिया यहाँ। अब 28 लैक्स कैसे करना है वो आपके ऊपर है, मैंने कैसे करके दिया देखो, 25 लाख सीजीएसटी था, मैंने ट्रांसफर करवाया केवल 3 लाख, तो बचा 22 लाख। एसजीएसटी 25 है, मैंने ट्रांसफर करवाया 5 लाख, तो बचा 20 लाख। और टोटल कितना हो गया अब देखो, 5 और 3 8, 28 में से 8 चले गए, 20 बचे, तो आईजीएसटी का पूरा 20 लाख यूज कर लिया, आपके जीरो। अरे समझ में आ गया, सिंपल ऐसा है। ओके ग्रेट, इतना सिंपल रहता है। तो ये दोनों पॉइंट मैंने कवर कर डाली और एग्जाम्पल भी बता दिया आपको, पढ़ लो एग्जाम्पल, ये दोनों पॉइंट कवर हो गए, आपको एक एक चीज पढ़ने की जरूरत नहीं है।
एक बार रिपीट कर सकते हो आप लेक्चर को देखना है तो। देन नेक्स्ट देखो, in order to calculate the amount of transferable ITC, in order to calculate the amount of transferable ITC, आप आईटीसी को कितना ट्रांसफरेबल है वो देख रहे हो, the apportionment formula under the proviso to the rule 41(1 of CGST rules has to be applied to unutilized ITC balance of the transfer. However, it is not clear as to which it shall be relevant to calculate the ITC amount on an unutilized ITC balance transfer. क्या मतलब हुआ इसका, देखो मैं समझाता हूं पहले, आप हिंदी में वगैरह लिख लेना, मतलब क्या हुआ इसका। देखो सवाल ये था गाइस, देखो कि आज मैंने डिसाइड किया है कि एक्स वाई जेड ये डीमर्ज्ड होगी एबीसी में। अब मुझे आईटीसी ट्रांसफर करना है, बट ये आईटीसी कौन से दिन का ट्रांसफर, कौन से दिन का आईटीसी देखूं, क्योंकि ये आईटीसी तो चेंज होते रहेगा ना भाई। अगर मैंने कोई परचेस किया तो आईटीसी और ऐड हो जाएगा, मैंने कुछ गुड्स को सेल किया और आईटीसी यूज कर लिया वो लाइबिलिटी के साथ तो आईटीसी कम हो जाएगा। तो कौन से दिन का आईटीसी यूज करूंगा मैं, कौन से दिन का आईटीसी लूंगा? तो इन्होंने यहां पे क्लियर लिख दिया कि आप ये दोनों पैराग्राफ मिलके फिर ये कंजॉइंट मैंने बनाया, आप क्या करो, जिस दिन आप ये ट्रांसफर करोगे उस दिन आप क्या करने वाले हो, GST आईटीसी 02 फॉर्म भरने वाले हो, है ना, GST आईटीसी 02। तो जिस दिन आप ये GST आईटीसी 02 फॉर्म भरेंगे उस दिन जो आईटीसी का बैलेंस होगा वो मानना अनयूटिलाइज्ड। तो आप लिख लो, जिस दिन GST आईटीसी 02 फॉर्म भरेंगे वो माना जाएगा आपका अनयूटिलाइज्ड आईटीसी, और उसको आप ट्रांसफर करेंगे, उसको ट्रांसफर करेंगे। अरे समझ में आया आपके मैंने क्या बोला? तो देखो वहां पे क्या लिखता है, अ कंजॉइंट रीडिंग, मतलब ये जो दो चीजें इनको मिला के, कंजॉइंट मतलब मिला के, of 83(3 and 41(1 would imply that the apportionment formula shall be applied on the ITC balance of the transfer available in electronic credit ledger. कौन से दिन का? On the date of form ITC GST ITC 02 by the transfer. जिस दिन वो फाइल करेंगे, डेट ऑफ फाइलिंग के दिन जितना आईटीसी था वो आईटीसी को हम क्या करेंगे, ट्रांसफर करेंगे। अरे आई बात समझ में? इन द सेम मैनर ये जो एसेट ट्रांसफर कर रहे, ये एसेट भी कौन से दिन का देखेंगे वो भी दिया देखो, which date should be relieved to calculate the ratio of value of asset. कौन से दिन का कौन से दिन का आ, हम लोग ये रेशो देखेंगे? रेशो हमने जो असेट ट्रांसफर की वो, वो उसकी वैल्यू भी तो देखना पड़ेगा। तो हो सकता है हर एक दिन उसकी वैल्यू अलग अलग हो सकती है एसेट्स की। हमने कोई एसेट नहीं परचेज की या एसेट को बेच दिया, तो कौन से दिन की वैल्यू रेलेवेंट मानेंगे? अरे आप समझ रहे हो मैं क्या बोल रहा हूं? तो उन्होंने उसमें भी लिख दिया कि जिस दिन ये अपॉइंटेड डेट ऑफ डीमर्जर है, कंपनीज एक्ट में लिखा है, जब आप कोई कंपनी को डीमर्ज करते हो तो अपॉइंटेड डेट ऑफ डीमर्ज होती है, तो अपॉइंटेड डेट ऑफ डीमर्जर जो रहेगी उस दिन की वैल्यू कंसीडर करना पड़ेगा, value of asset, appointed date of demerger. देखो, according to section 232(6 of Companies Act, the scheme under section uh, section shall clearly indicate the apportionment of date date from which it shall be effective and the scheme shall be deemed to be effective from the from such date and not from the date subsequent to the appointed date. Appointed date की बात की नहीं, जिस दिन ये demerge, appointed date of demerger है उस दिन की वैल्यू ऑफ असेट्स अपने को देखना पड़ेगा। अरे बराबर, तो आईटीसी जो है वो कौन से दिन का देखेंगे? जिस दिन आप GST आईटीसी 02 भरेंगे, और वैल्यू ऑफ असेट जो ट्रांसफर कर रहे हैं रेशो के लिए वो कौन से दिन का? अपॉइंटेड डेट ऑफ डीमर्जर के दिन का। तो देखो रेशियो ऑफ वैल्यू जो निकालेंगे, in other words for the purpose of apportionment of ITC sub rule 41(1), while the ratio of the value of asset shall be taken, value of asset का रेशियो कौन से दिन का लेंगे? Appointed date of demerger, and the said ratio is applied, जो रेशियो ये निकलेगा अपॉइंटेड डेट का रेशियो जो निकलेगा, it shall be applied to the ITC balance, और वो आईटीसी बैलेंस कौन से दिन का रहेगा? जिस दिन आप आईटीसी 02 फाइल करेंगे।